आप भारतीय जनता पार्टी से विधायक रहे, ऐसी क्या आवश्यकता पड़ी कि आपको कांग्रेस पार्टी ज्वाइन करनी पड़ी?
मैं बड़े दुख के साथ ये बात कहता हूँ, मैं दोषपूर्ण ढंग से और पक्षपातपूर्ण तरीके से जो निर्णय किया गया है वो वास्तव में हमारे लिए, जनता के लिए और कार्यकर्ताओं के लिए दुख का कारण है।
राजेश वर्मा है विधायक, जो प्रत्याशी हैं भारतीय जनता पार्टी के, उन्हें हारने के बाद भी टिकट दी, वो आपको जीतने के बाद भी टिकट नहीं दी, टिकट नहीं दी, क्या कारण मानते?
<laughs> ऐसा भी कह सकते हैं कि कूटनीतिज्ञ हैं और चाणक्य हैं, या ऐसा कह दें कि कुतर्क कुतर्क है राजनीति करते हैं वो। जब मैं रिजाइन करने का सोच रहा था पार्टी से या इस्तीफा प्राथमिक सदस्य देने का, तब माननीय सीएम साहब के पास मुझे लगा कि क्यों ना एक बार मैं अपनी पक्ष रखूं, बात रखूं, लेकिन सीएम साहब ने भी मेरी तरफ मुड़ के नहीं देखा और मुझसे बात करना भी उचित नहीं समझा। तो मुझे लगा कि अब मेरा इस पार्टी में रहने कोई औचित्य नहीं है। मैं खेद के साथ कहता हूं कि विगत जो मैंने अभी दो तीन महीने से जो ये दौर चल रहा था, मैंने कई बार माननीय सीएम साहब, माननीय प्रदेश अध्यक्ष, माननीय जिला अध्यक्ष या संभाग प्रभारी जिनसे भी बात करने का कोशिश की कि मुझे दो थोड़ा सा समय मिले कि मैं अपनी बात अपनी आप उनके बीच में रख पाऊँ, लेकिन आज खेद के साथ कह रहा हूँ कि इतने लंबे समय का कार्यकर्ता होने के बाद भी पार्टी के द्वारा या किसी पदाधिकारी के द्वारा मुझे आज तक पाँच मिनट का समय भी नहीं दिया दिया गया कि मैं अपनी बात रख पाऊँ। वास्तव में खेद है, मैंने जिस संगठन में, जिस पार्टी में पच्चीस साल तक काम किया, बहुत से कार्यकर्ता मेरे शुभचिंतक थे, मेरे साथी थे, उनको छोड़कर मैं आज दूसरे दल में गया।
इतना सम्मान मिला।
लेकिन वास्तव में जब मेरा मन एकदम मुझे लगा कि राजनीतिक क्षेत्र में मेरा कोई जो नेतृत्व है, चाहे वो संग, पार्टी का संगठन का हो, चाहे माननीय सीएम साहब हो, किसी के द्वारा भी मुझे टिकट कटने के बाद एक व्यक्ति ऐसा नहीं जिसका आज तक मेरे पास किसी का फ़ोन आया हो। और मैं कहीं गया भी अगर मिलने उनसे तो उनने मेरी मेरी ए, कुछ बोलना तो दूर, कुछ कहना तो दूर, यहाँ तक कि मिलने का समय भी नहीं दिया। इससे बड़ा ए, जो दुख हो कार्यकर्ता के साथ हो सकता है, क्या हो सकता है। इसके बाद मैंने निश्चय किया कि मैं वास्तव में इस दल में मेरे रहने का कोई अब औचित्य नहीं बचता, तो मैंने कांग्रेस पार्टी में अपना आके सदस्यता ली।
ये भी बातें अंदर से निकलकर सामने आई कि जो मंटोला कांड था, मंटोला कांड के कारण बागरियों का थोड़ा सा विरोध हुआ, जिसके कारण ये भी चर्चा निकली कि सवर्ण वोट यहाँ वहाँ हो जाएगा। कहीं ना कहीं ये कारण तो नहीं है कि वोट कटने का, और आखिर क्या है टिकट कटने का, और आखिर क्या है ये मंटोला?
मैं ऐसा लगता है कि वो एक्सीडेंट था और वहाँ की जो चर्चा पर्चा नहीं तो कोई घटना अगर हत्या की होती तो निश्चित रूप से ज़्यादा दिन तक उसको छुपाया नहीं जा सकता, दावा नहीं जा सकता। आज भी किसी को अगर लगता है कि वो घटना थी तो निश्चित रूप से ए, हम लोग तैयार हैं, सामाजिक रूप से कहें या गांव के रूप से या समाज के रूप से कहें कि जिस मंच में अगर कोई हमको कहे कि ये ए, हत्या थी तो उसके लिए हम लोग विश्वास देने के लिए या धर्म से जो भी विश्वास या परीक्षा में लोग मांगते हों उसके लिए समाज के लोग तैयार हैं कि वास्तव में हम ये जो आक्षेप लगा है वास्तव में वो ठीक नहीं था। उस समय आपको ध्यान होगा विधानसभा के उपचुनाव थे सात आठ सीटों के, उसमें अपना रैगांव क्षेत्र भी था। उसकी जो सोशल मीडिया के माध्यम से जो उसके बारे में कुछ लोगों ने तेज़ी से उसको फैलाया या उसका राजनीतिकरण किया, उसके कारण कई जगह धरने प्रदर्शन, कई जगह आगजनी या कई जगह ट्रैफिक जाम की स्थिति की गई। उस समय सरकार के ऊपर एक दबाव बनाया गया। मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी उस समय यहाँ चुनाव लड़ने की स्थिति में थी, तो उन्होंने जो यहाँ तत्कालिक अधिकारी टीआई थे उनके ऊपर दबाव डाल के कि इस घटना का तुरंत पटाक्षेप किया जाए, जबकि जांच चल रही थी उस समय तत्कालिक। लोगों को लग रहा था उस समय, आपको ध्यान होगा, एक टीआई डीके सिंह थे, वो लग रहा था उनको संदेहास्पद था कि ये घटना वास्तव में 302 है कि नहीं है। तब तक वो एफआईआर करने में हीला हवाली कर रहे थे, तब दूसरा टीआई लाके ही उस घटना में एफआईआर की गई।
नमस्कार, panna home network में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ कादिर। जैसा कि आप सभी को विदित है, माहौल क्या हो को लेकर हम सभी जो हमारी तीनों विधानसभा है पन्ना की, गुनौर, पवई और पन्ना, और जो हमारे नेता हैं प्रमुख, उन्हीं में से प्रमुख नेता हैं हमारे महेंद्र बागरी जी, जो कि भारतीय जनता पार्टी से विधायक रहे। विधायक होने के बाद उन्होंने कांग्रेस में शामिल हुए और अब कांग्रेस पार्टी से प्रबल दावेदार भी हैं। उनसे जानेंगे भाई साहब, इस समय पे आपकी गुनौर विधानसभा का माहौल क्या है?
वास्तव में गुनौर विधानसभा में इस समय जो माहौल है वो विगत 18 वर्ष से भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। जो बेसिक मुद्दे हैं उसमें कहीं ना कहीं चाहे पेयजल हो, चाहे शिक्षा हो, चाहे स्वास्थ्य हो, जो आवश्यकताएं थी जनता की, जो अपेक्षाएं थी, उसमें भारतीय जनता पार्टी खरी नहीं उतरी। उसके कारण आज परिवर्तन का एक दौर है और एंटी इनकम्बेंसी का पूरा माहौल है शिवराज सिंह जी के खिलाफ।
क्या लगता है आपको कि इस बार क्या स्थिति रहेगी?
इस बार लोगों ने मन बना के रखा है। मुझे लगता है कि जो इस बार जो दौर है कांग्रेस सरकार का या कांग्रेस पार्टी का, वास्तव में भारतीय जनता पार्टी की एंटी इनकम्बेंसी के चलते बड़े बहुमत से भारतीय कांग्रेस पार्टी का जो प्रत्याशी होगा वो जीत दर्ज करेगा।
आप भारतीय जनता पार्टी से विधायक रहे, ऐसी क्या आवश्यकता पड़ी कि आपको कांग्रेस पार्टी ज्वाइन करनी पड़ी?
मैं बड़े दुख के साथ ये बात कहता हूँ, मैं छप्पन साल का हूँ, लेकिन करीब 25 साल से भारतीय जनता पार्टी का प्राथमिक सदस्य होने के नाते नाते और यहाँ तक कि आज भारतीय जनता पार्टी से मैं विधायक भी बना, लेकिन वर्तमान में जो प्रदेश है, वर्तमान में जो स्थिति है, जो हमारा प्रदेश का नेतृत्व हो, चाहे वो सत्ता हो, चाहे संगठन हो, चाहे जो ए, हमारे कर्ता धर्ता हो, वास्तव में उनका एक कार्यकर्ता के प्रति जो धर्म होता है, जो उनकी चिंता होती है, जो उनके प्रति मान सम्मान का भाव होता है, जो आदर, वास्तव में वो आज कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी का जो नेतृत्व है वो साधारण कार्यकर्ता, सरल सहज कार्यकर्ता से वास्तव में अपने निजी स्वार्थों के कारण, हित के कारण और दोष के कारण दूरी बना के रखा है। उसका एक मैं भी उस बीमारी से या उन लोगों की जो पीड़ा थी उससे एक भुक्त अनुभवी हूँ। इस कारण मुझे लगा कि वर्तमान में जो हमारा नेतृत्व है, चाहे संगठन में हो चाहे प्रदेश में हो, मुझे लगता है वर्तमान दौर में उनके साथ मुझ जैसे सरल सहज आदमी को काम करना मुश्किल है।
क्या आप टिकट की शर्त में कांग्रेस में गए कि आपकी इच्छा हुई?
मैं भारतीय जनता पार्टी में भी आपको ईमानदारी से बोल रहा हूँ कि मैं टिकट के लिए आज तक चाहे हमारे प्रदेश अध्यक्ष हों, जबकि वो यहाँ के वर्तमान में सांसद हैं, चाहे हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी हों, आज तक मैंने कोई अपना बायोडाटा यहाँ तक कि किसी से मैंने अपनी मंशा टिकट के लिए जाहिर नहीं की। हाँ, मुझे ये जब भरोसा था कि जो उचित होगा संगठन की दृष्टि से, पार्टी की दृष्टि से और क्षेत्र की दृष्टि से और मेरी दृष्टि से, वो निर्णय निश्चित रूप से नेतृत्व ईमानदारी से लेगा। लेकिन मुझे लगा कि दोषपूर्ण ढंग से और पक्षपातपूर्ण तरीके से जो निर्णय किया गया है वो वास्तव में हमारे लिए, जनता के लिए और कार्यकर्ताओं के लिए दुख का कारण है।
राजेश वर्मा है विधायक, जो प्रत्याशी हैं भारतीय जनता पार्टी के, उन्हें हारने के बाद भी टिकट दी और आपको जीतने के बाद भी टिकट नहीं दी, टिकट नहीं दी, क्या कारण मानते
वास्तव में जो हमारे साथी हैं राजेश वर्मा जी, वो हमारे भी साथी हैं। मुझे उस उनसे कोई मुझे कंपटीशन नहीं मानता मैं उनका, अपना उनका स्वभाव है। लेकिन मुझे लगता है वो जो राजनीति का वर्तमान परिदृश्य है, जो वर्तमान ज़रूरतें हैं, निश्चित रूप से उसमें वो सकुशल हैं। और मुझे लगता है वो अपने नेतृत्व के प्रति या उनके लग, ए, अपने संगठन के प्रति जिस तेज़ी से, जिस ढंग से उनने अपना बनाया या उनने अपने प्रति उनको आकर्षण किया, उसका निश्चित रूप से उनको फ़ायदा मिला।
हैं? कूटनीतिज्ञ हैं,
<laughs> ऐसा भी कह सकते हैं कि कूटनीतिज्ञ हैं और चाणक्य हैं, या ऐसा कह दें कि कुतर्क कुतर्क राजनीति करते हैं वो, या आधुनिक जो आज राजनीति की आवश्यकताएं हैं वो सब तरह से परिपूर्ण है।
क्या मानते हैं उनकी क्या स्थिति रहेगी इस बार विधानसभा में?
अब वो संगठन की बात है, पार्टी की बात है। मुझे लगा कि आज मैं प्रदेश में कांग्रेस पार्टी में अपना समर्पण से या अपनी देख के अपनी स्थिति की, मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी में मुझ जैसे साधारण कार्यकर्ता को रहना, जहां मुझे कोई मंच न मिले अपनी बात रखने का, कोई अपना न्याय की सुनाने का, कि मेरे साथ जो भी अन्याय न्याय हो रहा है, और अगर जहाँ जिस मंच में गया उस मंच में कोई मेरे इस बात की चिंता न करे या कोई मुझको कहीं ना कहीं आश्वासन न दे। जब मैं रिजाइन करने का सोच रहा था पार्टी से या इस्तीफा प्राथमिक सदस्य देने का, तब माननीय सीएम साहब के पास मुझे लगा कि क्यों ना एक बार मैं अपनी पक्ष रखूं, बात रखूं। लेकिन सीएम साहब ने भी मेरी तरफ मुड़ के नहीं देखा और मुझसे बात करना भी उचित नहीं समझा। तो मुझे लगा कि अब मेरा इस पार्टी में रहने कोई औचित्य नहीं है।
प्रदेश अध्यक्ष से ही बात करने की कोशिश की।
प्रदेश अध्यक्ष से मेरी लगातार बात होती थी, वो तो विगत पाँच वर्ष से हमारे नेतृत्व है, माननीय सांसद थे, माननीय प्रदेश अध्यक्ष हैं, लेकिन उन्होंने भी मुझे पाँच साल तक मैं लगातार उनके सानिध्य में रहते हुए भी मुझे कभी नहीं लगा कि किसी संगठन में, चाहे ज़िले में हो चाहे प्रदेश में हो, एक साधारण कार्यकारिणी का सदस्य भी बनाया हो। लेकिन की बना, बनाने की आवश्यकता भी समझी हो, लेकिन उसके बाद भी मैं लगातार संगठन में, पार्टी में काम करता रहा। अब मुझे लगा कि जो मुझे उनसे आशा, उम्मीद और जो एक प्रेम लगाव की जो अपेक्षा रहती, मुझे नहीं लगा कि ये जैसा नेतृत्व और जैसा मेरे छोटे कार्यकर्ता के साथ होना चाहिए व्यवहार उन्होंने मेरे न्याय संगत किया है।
जीतने के बाद आपको 2018 में क्या कमेंट करके या कुछ वादा करके टिकट देने का वादा किया था, इससे आप नाराज़ हो गए?
नहीं, ये बात सही है। जब मेरी टिकट कटी थी तो मैं माननीय सीएम साहब से पूछने ज़रूर गया था कि वन टू वन जो चर्चा होती थी कि आपकी सर्वे रिपोर्ट क्या है, तो उन्होंने कहा था कि आपकी जो सर्वे रिपोर्ट है वो अच्छी है, लेकिन मैंने पूछा आकस्मिक मेरी टिकट काटने का मुझे कारण बता दीजिए। उन्होंने कहा कि विधायक जी वास्तव में गुनौर विधानसभा में अल्टरनेट हर बार प्रत्याशी बदलना एक स्वाभाविक प्रक्रिया है और उससे पार्टी को फ़ायदा भी मिला है, तो अल्टरनेट करने से पार्टी को लाभ हुआ है। उस कड़ी में आपके साथ भी इस बार टिकट कट रही है, अगली बार निश्चित रूप से आपके ऊपर विचार करेंगे और आपको कहीं ना कहीं मान सम्मान सहित आपको एडजस्ट करेंगे।
इसके बाद भी टिकट नहीं दी और राजेश वर्मा को दे दी।
ये टिकट का जो दौर था वास्तव में मैं ये नहीं मानता, लेकिन लगातार मेरे सक्रिय पाँच साल रहने से क्षेत्र में हो या संगठन में हो, पार्टी में हो, लगातार काम करने से मुझे भरोसा था कि निश्चित रूप से अगर जो मैं काम कर रहा हूँ, जो क्षेत्र की अपेक्षाएँ थी, जो जनता की अपेक्षाएँ थी कि भारतीय जनता पार्टी से इस बार मेरे ऊपर विचार किया जाएगा। और मुझे लगता है कि जब मैं कार्यकर्ता के नाते मेहनत करता हूँ तो मेरा मांगना या मिलना भी निश्चित था, लेकिन मुझे लगता है कि राजेश वर्मा जी जो लगातार बीडी भाई साहब के संदिग्ध या उनके नज़दीक का फ़ायदा उनको पूरी तरह से मिला है और लगातार वो संगठन में या पार्टी में लगातार अपने पकड़ कहें या मान लीजिए जो वरिष्ठ लोगों का उनने विश्वास प्राप्त किया है, उसके कारण मेरे साथ अन्याय हुआ है।
आपकी कटाई करके
कटाई कटाई भी कहना ठीक नहीं मैं मानता हूँ। अपना अपना काम उनका भी, वो भी कार्यकर्ता निश्चित रूप से उन, उनका भी मांगने का अधिकार है। राजेश वर्मा का मैं कोई दोष नहीं देता ना, अपना काम तो हर कोई करने का निश्चित रूप से उसका भी कार्यकर्ता के नाते अधिकार है। लेकिन जो नेतृत्व है, मुझे लगता है टिकट ना देना अलग विषय है, लेकिन मैं खेत के साथ कहता हूँ कि विगत जो मैंने अभी दो तीन महीने से जो ये दौर चल रहा था, मैंने कई बार माननीय सीएम साहब, माननीय प्रदेश अध्यक्ष, माननीय जिला अध्यक्ष या संभाग प्रभारी जिनसे भी बात करने का कोशिश की कि मुझे दो थोड़ा सा समय मिले कि मैं अपनी बात अपनी आप उनके बीच में रख पाऊँ। लेकिन आज खेत के साथ कह रहा हूँ कि इतने लंबे समय का कार्यकर्ता होने के बाद भी पार्टी के द्वारा या किसी पदाधिकारी के द्वारा मुझे आज तक पाँच मिनट का समय भी नहीं दिया दिया गया कि मैं अपनी बात रख पाऊँ।
आज कांग्रेस में आने के बाद आपको लग रहा है कि बढ़िया लग रहा है कि इतना सम्मान मिला है।
वास्तव में खेद है, मैंने जिस संगठन में, जिस पार्टी में पच्चीस साल तक काम किया, बहुत से कार्यकर्ता मेरे शुभचिंतक थे, मेरे साथी थे, उनको छोड़कर मैं आज दूसरे दल में गया और उस पार्टी को, उस कार्यकर्ता को भी मैं अपनी ओर से बहुत बहुत हार्दिक धन्यवाद देता हूँ कि इतने समय तक आप सबने मेरे साथ रहे। लेकिन वास्तव में जब मेरा मन एकदम मुझे लगा कि राजनीतिक क्षेत्र में मेरा कोई जो नेतृत्व है, चाहे वो संग, पार्टी संगठन का हो, चाहे माननीय सीएम साहब हो, किसी के द्वारा भी मुझे टिकट कटने के बाद एक व्यक्ति ऐसा नहीं जिसका आज तक मेरे पास किसी का फ़ोन आया हो। और मैं कहीं गया भी अगर मिलने उनसे तो उनने मेरी मेरी ए, कुछ बोलना तो दूर, कुछ कहना तो दूर, यहाँ तक कि मिलने का समय भी नहीं दिया। इससे बड़ा ए, जो दुख हो कार्यकर्ता के साथ हो सकता है, क्या हो सकता है। इसके बाद मैंने निश्चय किया कि मैं वास्तव में इस दल में मेरे रहने का कोई अब औचित्य नहीं बचता, तो मैंने कांग्रेस पार्टी में अपना आके सदस्यता ली और यहाँ भी आके मैंने कोई टिकट की डिमांड नहीं की।
आप पन्ना विधानसभा में जो वार्ड नंबर एक है उससे भी जिला पंचायत सदस्य रहे हैं, ये अच्छी बात है। आप पहले से ही राजनेता रहे और ऐसी स्थिति में आप क्या पन्ना में भी प्रचार करेंगे, गुनौर में भी प्रचार करेंगे, कांग्रेस के लिए तन्मयता से काम करेंगे?
निश्चित रूप से जब मैं अपना सर्विस छोड़ के राजनीतिक जीवन में या अपने घरेलू जीवन में जब प्रवेश किया तो मैं मुझको राजनीतिक क्षेत्र में एक रुचि थी, एक लगाव था। उसके तहत मैंने धीरे धीरे करके अजयगढ़ मेरा कर्मभूमि भी थी, वहाँ थोड़ा सा व्यापारिक क्षेत्र भी था, वहाँ रहते हुए उन सबके, आप सबके लोगों के सहयोग से, आशीर्वाद से मैं वहाँ जिला पंचायत का सदस्य रहा। उसके बाद मैं यहाँ तेरह तेरह से अठारह फिर विधायक बना। लगातार काम करने के बाद भी, और मुझे ऐसा लगता है, मैं बड़े उससे कह रहा हूँ कि आज तक राजनीतिक क्षेत्र में मेरे ऊपर कोई ऐसा बड़ा कलंक या कोई बड़ा आक्षेप नहीं लगा, तो मैं अपने लिए ये एक खुशी की बात मानता हूँ।
क्या कारण है भारतीय जनता पार्टी के और भी जो नेता हैं वो सीधे सीधे टिकट का विरोध कर रहे हैं?
अब टिकट का निश्चित रूप से कार्यकर्ता हैं, अगर विरोध कर रहे हैं तो उनको पार्टी के जो नेतृत्व हैं, जो वरिष्ठ लोग हैं, उनको बैठ के कारण बताना चाहिए कि किसी की राय शुमारी थी, किसी के क्षेत्र में जीतने की स्थिति थी या नहीं थी। तो जो निर्णय हुआ है और वास्तव में जो निर्णय अगर पारदर्शी हुआ है, न्यायसंगत हुआ है, उसके बारे में जो लोग छूटे हैं उनसे बात करके उनको संतुष्ट करना चाहिए और उनसे बात करनी चाहिए। तो मुझे लगता है जो जिसके गिले शिकवे हैं या जिनके बारे में अविश्वास है, निश्चित रूप से दूर हो जाएगा। लेकिन ये खेत का वैसे कि आज तक पार्टी ने किसी भी कार्यकर्ता से या किसी भी जो अब फिर अभ्यर्थी थे टिकट मांगने वाले, उनसे किसी ने बात नहीं की। निश्चित रूप से शंका, संदेह और दुख होना या कष्ट होना उनका अधिकार स्वभाव है और उचित भी है।
दरअसल ये भी बातें अंदर से निकल कर सामने आई कि जो मंटोला कांड था, मंटोला कांड के कारण बागरियों का थोड़ा सा विरोध हुआ, जिसके कारण ये भी चर्चा निकली कि सवर्ण वोट यहाँ वहाँ हो जाएगा। कहीं ना कहीं ये कारण तो नहीं है कि वोट कटने का और आखिर क्या है टिकट कटने का और आखिर क्या है ये मंटोला?
नहीं, टिकट कटने का से इससे नहीं जोड़ सकते अपन। मंटोला का जो कांड था, मैं, मेरा मुश्किल से गांव ही है एक टाइप का, पास ही का गांव है, टोला मजरा है। जब उस समय जब पिछली घटना हुई थी तब मैं देवेंद्र नगर में एक आरएसएस का कार्यक्रम था, वहाँ उपस्थित था। जब मुझे पता चला कि एक्सीडेंट हुआ, मुझे लगा कि हो सकता है कोई झगड़ा या कोई कारण रहा हो। एक दो दिन तक हमको उसकी हकीकत जानने में, पहचानने में, और आज मैं आपके माध्यम से कहता हूँ कि वास्तव में वहाँ दो तीन लोग, एक ब्राह्मण समाज के कार्यकर्ता सेल्समैन है, ये आपके मड़ौसा के पास उनका गांव है जो सेल्समैन है, वो भी चश्मदीद गवाए थे। एक मेरे गांव का कुशवाहा लड़का, वो भी वहाँ चश्मदीद था। एक चौधरी भी चश्मदीद थे। वहाँ अगल बगल खेती का कार्य भी दिन का बारह एक बजे की घटना है चल रहा था, तो वो काम भी चल रहे थे। तो जो मुझे लगता है चश्मदीदों से जहाँ तक धीरे धीरे समय गुजरने के बाद, जब वो घटना के बाद अब धीरे धीरे लोगों ने बात करना चालू की या उनको लगा कि अब कानूनी बाध्यता में हम नहीं फंसेंगे, अब जो धीरे धीरे जानकारी मिल रही है, ऐसा लगता है कि वो एक्सीडेंट था। और वहाँ की जो चर्चा पर्चा नहीं तो कोई घटना अगर हत्या की होती तो निश्चित रूप से ज़्यादा दिन तक उसको छुपाया नहीं जा सकता, दावा नहीं जा सकता। आज भी किसी को अगर लगता है कि वो घटना थी तो निश्चित रूप से हम लोग तैयार हैं, सामाजिक रूप से कहें या गांव के रूप से या समाज के रूप से कहें कि जिस मंच में अगर कोई हमको कहे कि ये हत्या थी तो उसके लिए हम लोग विश्वास देने के लिए या धर्म से जो भी विश्वास या परीक्षा में लोग मांगते हों उसके लिए समाज के लोग तैयार हैं कि वास्तव में हम ये जो आक्षेप लगा है वास्तव में वो ठीक नहीं था।
क्या राजनीतिक साजिश थी लड़ाने के लिए समाजों को?
मुझे ऐसा लगता है उस तत्कालिक जो घटना हुई सोशल मीडिया के माध्यम से, उस समय आपको ध्यान होगा विधानसभा के उपचुनाव थे सात आठ सीटों के, उसमें अपना रैगांव क्षेत्र भी था। उसकी जो सोशल मीडिया के माध्यम से जो उसके बारे में कुछ लोगों ने तेज़ी से उसको फैलाया या उसका राजनीतिकरण किया, उसके कारण कई जगह धरने प्रदर्शन, कई जगह आगजनी या कई जगह ट्रैफिक जाम की स्थिति की गई। उस समय सरकार के ऊपर एक दबाव बनाया गया। मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी उस समय यहाँ चुनाव लड़ने की स्थिति में थी, तो उन्होंने जो यहाँ तत्कालिक अधिकारी टीआई थे उनके ऊपर दबाव डाल के कि इस घटना का तुरंत पटाक्षेप किया जाए, जबकि जांच चल रही थी उस समय तत्कालिक। लोगों को लग रहा था उस समय, आपको ध्यान होगा एक टीआई डीके सिंह थे, वो लग रहा था उनको संदेहास्पद था कि ये घटना वास्तव में 302 है कि नहीं है। तब तक वो एफआईआर करने में हीला हवाली कर रहे थे, तब दूसरा टीआई लाके ही उस घटना में एफआईआर की गई। लेकिन मैं उसकी ये नहीं कहता, अगर हुई भी है घटना, एक मान लीजिए अगर किन्हीं कारणों से, चलो मैं मानता हूँ कि जो किया गया हुई भी है, लेकिन उसमें 302 जैसा अपराध कायम है। और मुझे लगता है अगर हर समाज में अपराधी, मैं अपनी समाज की कोई आपसे वो नहीं देता, क्योंकि जब समाज है, चाहे वो जो भी समाज हो, हर समाज में अपराधी तो हो सकता है, मेरी समाज में अपराधी होंगे और हर तरह के लोग होंगे, लेकिन संविधान है, न्याय है, उसके लिए अगर जो संविधान के विपरीत या गैर तरीके से या अपराधीकरण करेगा, उसके साथ कानून अपना काम करे, उसको जो सख्त से सख्त सज़ा मिले, वो चाहे किसी भी समाज का हो, बागरी समाज हो, अन्य समाज हो, सबको मिलना चाहिए और मैं उसके लिए भी तैयार हूँ। और हम लोगों ने जाति बेस पे मैंने अपनी पाँच साल विधायकी भी की, की। मेरे कार्यकाल में एक भी बागरी समाज या किसी समाज के खिलाफ कभी भी एफआईआर नहीं हुई। यहाँ तक कि कोई अगर सामाजिक घटनाएँ भी हुई तो मैं चिंता में रहता था कि बागरी समाज का नाम ऐसा न लगे कि विधायक होने के चलते कि समाज में आक्षेप की अगर कोई बागरी समाज का विधायक है तो समाज उसका गलत तरीके से उस राजनीति का फ़ायदा उठाता है। आज भी मुझको खेद है कि जो ये घटना हुई है तो ये खेदजनक है। और अगर किसी में वो जो बच्चे हैं, आप कभी मीडिया वालों को भी कहता हूँ या समाज को भी कहता हूँ कि जो बच्चे उसमें फंसे हैं उनका भी पारिवारिक या आपराधिक रिकॉर्ड या उनका गांव में किस तरह की घटना कि कभी उनने छोटी मोटी घटनाएं भी अपराधी प्रवृत्ति की मुझे नहीं लगता कि की होगी। वो साधारण परिवार से खेती किसानी करने वाले लड़के, अपने गाय भैंस चराने वाले लोग हैं और वास्तव में वो भी दया के पात्र हैं। और जो घटना में वास्तव में जिन जो उसमें एक्सीडेंट में या मान लीजिए घटना में जिनकी मृत्यु हुई है, उसके साथ उनके साथ भी मैं बहुत मुझे दुख है कि अपने बाल बच्चों को छोड़ के गए हैं। निश्चित रूप से ये कोई राजनीतिकरण विषय नहीं है। वास्तव में मृत्यु और घटना घटना होती है। वास्तव में जो गए हैं उनके साथ भी मैं अपनी ओर से, अपनी समाज की ओर से भी निश्चित रूप से दुख व्यक्त करता हूँ उनके लिए। और ये जो फंसे हैं लड़के, इनके लिए भी अपेक्षा करता हूँ कि वास्तव में अगर समाज का एक दबाव से मैं कहता हूँ या मान लीजिए राजनीतिकरण कहता हूँ, अगर वो 302 लगा है और अगर ईश्वर के घर में अगर न्याय होगा तो या तो उनने अन्यायी है तो उनको 302 में अपरा सज़ा मिलेगी, या मान लो निरापराधी है तो वो ए, उससे मुक्त हो जाएंगे।
अगर आपको कांग्रेस प्रत्याशी बनाती है और या फिर मान लो आपकी टिकट कटती है तो क्या निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे इस स्थिति में?
नहीं, मैं पहली चीज़ तो मैं भाजपा में भी ज़्यादा राजनीतिक स्वार्थ से नहीं करता था, अपनी शौक से, शान से। जो मैंने पाँच साल विधायकी भी एक बार मुझे ध्यान है, जब मुझको टिकट नहीं मिली, माननीय हमारे साथी राजेश वर्मा जी को मिल गई, तो किसी ने मुझसे कहा कि विधायक जी कहीं आपको ओबलाइज करेंगे या कहीं ना कहीं आपको सम्मानजनक स्थिति में कोई ना कोई पद देंगे। मैंने कहा जब मैं विधायक था अपने पद का अपने हित के लिए अपने स्वार्थ के लिए उपयोग नहीं कर पाता था, मुझे कौन सा ऐसी पद की आवश्यकता नहीं है। रही सवाल मैं कांग्रेस में गया हूँ, मुझे पता है कि उसमें भी बहुत से कार्यकर्ता हैं जो लंबे समय से लगातार काम करते हैं, लगातार उसमें संगठन में काम करते हैं। मैं किसी संगठन में जाके इस चीज़ को सोच के नहीं गया कि किसी के अधिकारों का या किसी की जो ए, ए, उसको मिलना चाहिए, उसका जो निजी हित है, स्वार्थ है, उस पर मैं उस उनके ऊपर गैर तरीके ढंग से, गैर अधिकृत ढंग से उनका अधिकार लेने की मंशा से मैं नहीं गया। वास्तव में कांग्रेस पार्टी के अपने जो मिशन है उसका, जो उसका विजन है, जो उसकी राजनीति में जो उसकी इच्छा है कि हमें सरकार बनानी है, विधायक जिताना है, कांग्रेस पार्टी जिसको भी सर्वे से या माननीय कमलनाथ जी पे मुझे भरोसा है। मुझे लगता है ये रिजर्व सीट है गुनौर विधानसभा, इसमें कोई प्रत्याशी ऐसा नहीं है कि माननीय कमलनाथ जी को या माननीय कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ लोगों को अपने नैतिक अनैतिक अपने हित स्वार्थ के हिसाब से प्रभावित कर पाए। मुझे लगता है जो टिकट मिलेगी वो पार्टी की चिंता और पार्टी का जो ए, आगे का सोच है कि जिताऊ उम्मीदवार के हिसाब से निर्णय होगा। और मुझे लगता है जिस प्रत्याशी पे, जिस आदमी पे निर्णय होगा, मैं अपने ओर से, हम संगठन के माध्यम से और सभी पार्टियों के साथ में, कांग्रेस पार्टी के साथ में उसको जिताने का पूरा प्रयास करेंगे।
आपने विधायक रहते क्या प्रमुख कार्य किए और ये भी आरोप लगते रहे कि सबसे ज़्यादा यात्री प्रतीक्षालय बनवाए आपने अपने समय।
यात्री प्रतीक्षालय सही है, वो एक दो साल, एक साल के लिए मैंने कुछ जगह बनवाए। कई बच्चों को मैं देखता था, माताओं बहनों को देखता था कि ज़मीन में बैठी हैं हमारी माताएं बहनें, बुजुर्ग लोग। लोगों ने यहाँ वहाँ चारों तरफ देखा तो लोगों ने एक उम्मीद की कि भाई अपने यहाँ भी कुछ यात्री प्रतीक्षालय बन जाए। मुझे लगा कि ये बहुत लोगों का धंधा है कि कई लोग विधायकों के ऊपर आक्षेप लगते हैं कि ये प्रतीक्षालय वगैरह में कई लोग कमीशन खोरी, कई लोग अनैतिक कार्य करते हैं। लेकिन जनता की ज़रूरत को मान के या माताएं बहनें ज़मीन में बैठी, कहीं पाली, कहीं ओला, कहीं घाम, कहीं धूप, मुझे लगा अगर कुछ बनवाने की ज़रूरत है तो मैंने ज़्यादा नहीं बनवाए, दस पच्चीस चालीस पचास उस समय बनवा दिए थे। जो भी रहे हों तो एक साल में बनवाए थे हमने। कुछ टैंकर भी जहाँ आवश्यकता थी शादी ब्याह पेयजल पानी के लिए।
क्या क्या प्रमुख है ऐसा जो गुनौर विधानसभा में होना चाहिए?
गुनौर विधानसभा अगर मेरे टाइम में आप कहें, आज मैं आपको बड़े सुख अनुभूत से कहता हूँ, जो मुझे काम करने का मंच मिला था उस टाइम, वास्तव में मेरे मार्गदर्शक माननीय सांसद जी नगेंद्र सिंह जी थे। आज मैं दूसरे दल में हूँ, आज हमारे साथ में वो काम भी नहीं कर रहे, लेकिन उस समय वो यहाँ के सांसद थे। उनका जो कार्य करने की पद्धति थी, जो उनका बौद्धिक था, जो उनका सरल सहजता थी, जो इंटेलिजेंसी थी, उसका सहारा लेके मैंने पाँच साल काम करते हुए आप ये बता दें कि अगर गिने तो वो कुछ हमारी यहाँ से पीडब्ल्यूडी के काम हो, चाहे बड़ी बड़ी सड़कें हों, पाँच दस करोड़ के बड़े कॉलेज की गुनौर जैसी बिल्डिंग हो, नगर पंचायतें हों, यहाँ तक कि हमारे कॉलेजों में कई जगह साइंस और दूसरी विषय की भी हमने उन्नयन करवाया। यहाँ तक कि कोई पंचायत ऐसी नहीं बची माननीय सांसद जी के द्वारा, हमारे द्वारा, चाहे सलेहा का बड़ा बस स्टैंड हो, चाहे महेवा जैसे बड़े बड़े गांव हो, जहाँ ज़्यादातर काम आज की याददाश्त में है। और दूसरा विषय आपने शायद ध्यान में देखा होगा, हम लोगों ने एक विजन चलाया था कि जितने भी इस क्षेत्र में कोई भी गंभीर बीमारी से पीड़ित हो तो हमारे दो चार लड़के गांव-गांव घूमते थे कि उनको चाहे जो गंभीर बीमारी है, चाहे कैंसर, गुर्दा, किडनी, लीवर जो भी हो, उसके लिए हम लोग चाहे सीएम अनुदान योजना के अंतर्गत या अपने जो भी शासन की योजनाएं थी उनमें लाभ देके कोई ऐसा गरीब नहीं छोड़ते थे जिनको स्वास्थ्य का लाभ ना दिलवा पाए हों। और निश्चित रूप से हम लोगों ने जो काम किया शांति प्रिय था, कोई लुच आवारा लोग, कोई भ्रष्ट लोग, कोई अनैतिक लोग इस विधानसभा में उस समय बढ़ने का ए, किसी ने काम नहीं किया, ना हमने किसी को संरक्षण दिया। शांति ढंग से पाँच साल व्यवस्था चली। आज मुझे कहते हुए खेद है कि मैं आज अपने विपक्षी दल कांग्रेस में भी आया हूँ और मुझे लगता है कि मैं जब कांग्रेस जैसे दल में विपक्षी जो हम लोगों के थे, उस दल में के लोगों को भी मेरे खिलाफ या मेरे प्रति ऐसी कोई दुर्भावना नहीं थी या मैंने ऐसा कोई काम नहीं किया कि कांग्रेस दल के लोग मुझे आज स्वीकार करने में या मेरे ऊपर भरोसा करने में या मुझे ठीक ढंग से विश्वास से लेने में जो दिक्कत आ रही है, ये मेरी एक बड़ी उपलब्धि है कि कांग्रेस दल में भी मुझे ऐसा लगता है कि मुझे दिल से और मन से और आशीर्वाद जो मिला है वो मेरी कहीं ना कहीं मेरी भी उसमें जो कार्य पद्धति वो भी प्रमुख है।
ये थे हमारे साथ महेंद्र बागरी जी, जो यहाँ से भारतीय जनता पार्टी से विधायक भी रहे, अब कांग्रेस में शामिल हो चुके हैं और कांग्रेस को जिताने की बात कर रहे हैं। और इनका स्वाभाविक सी बात है, एक बड़ा समुदाय और बड़ा साथ रहा है, तो इसीलिए जो अजयगढ़ जो क्षेत्र है वहाँ से जिला पंचायत रहे, सदस्य रहे, तो वहाँ भी प्रभाव डालेंगे और गुनौर विधानसभा सीट पर भी प्रभाव डालेंगे।
चलो भैया।